दोस्तों स्वागत है आप सभी का TechnicalGuideKV पर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RTX 3060 build के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों RTX जो 3060 है उसके बारे में मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखा है और उसको कंपेयर भी किया है RTX 2060 के साथ में और 3060 Ti के साथ में। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उसका जो लिंक है वो आपको आई कार्ड में देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहो तो वो वीडियो भी देख लो, क्योंकि उसमें मैंने कंपेरिजन भी किया है specs to specs wise RTX 2060 के साथ में और 3060 Ti के साथ में। तो जो RTX 3060 है वो ऑलमोस्ट लॉन्च हो चुका है। अब इंडिया की जो प्राइसिंग है वो भी यहाँ पे कंफर्म हो चुकी है और जो अवेलेबिलिटी है वो भी यहाँ पे कंफर्म हो चुकी है। एनवीडिया के जो वेबसाइट है उस पर इसकी जो प्राइसिंग लॉन्च हुई है वो यहाँ पे है 29,500 रुपीज़ की और मिलेगा ये लेट फेब्रुअरी से। और जहाँ मिलेगा वो आर पी टेक करके कुछ लिखा है, यानी वही राशि पेरिफेरल्स करके है, तो वो लोग यहाँ पे सेल करेंगे। तो आप चाहो तो इसको मतलब जो अगर आप इसको लेना चाहते हो तो आपको लेट फरवरी का वेट करना पड़ेगा, यानी एंड ऑफ फरवरी तक ये आपको मिल जाएगा। और ये फाउंडर एडिशन कार्ड है, जैसा कि मैंने बोला एनवीडिया के वेबसाइट पे है। और जो बाकी के जो कार्ड्स है वो ऑलमोस्ट थोड़े से महंगे भी हो सकते हैं या सस्ते भी हो सकते हैं, तो इसलिए आप मान के चलो थर्टी थाउजेंड फाउंडर एडिशन है, अगर कम हो तो यहाँ पे तीन हज़ार तक जो कार्ड है वो कम हो भी सकते हैं। कुछ ब्रांड्स के जैसे गैलेक्स हो गया, इनो थ्री डी हो गया, इनके कार्ड्स जो है वो तीन दो तीन हज़ार कम भी हो सकते हैं। और जो कार्ड्स हो गए एम एस आई या गीगाबाइट वो तीन हज़ार ऊपर तक जा सकते हैं। तो ये कुछ प्राइसिंग है इसकी। तो लेकिन फाउंडर एडिशन की जो प्राइसिंग है वो थर्टी थाउजेंड यहाँ पे कंफर्म है और ये twelve G B V RAM के साथ में आता है। तो अगर हम इसका जो पीसी बिल्ड करें एक अच्छा सा, जो कि गेमिंग भी करवा दे, एडिटिंग भी करवा दे और ख़तरनाक लेवल की एकदम अच्छी सिक्सटी एफ पी एस स्ट्रीमिंग भी करवा दे, तो उसके लिए हम ले रहे हैं सबसे पहले RTX 3060 जो कि थर्टी थाउजेंड रुपीज़ कॉस्ट करेगा। एक i5 10400F, ये six core twelve thread C P U है, तो equally mostly Ryzen three Ryzen five thirty six hundred के काफ़ी equal in terms of specification, boosting भी, सिंगल कोर परफॉर्मेंस भी कंपेयर टू राइजन 3600 इंटेल की यहाँ पे ज़्यादा अच्छी है। अभी तो 11 जनरेशन भी आने वाला है, तो जब ये जो 3060 है वो लॉन्च हो जाएगा और अगर तब 11 जनरेशन भी आते हैं तो मैं उस पर एक और वीडियो बना दूंगा। तो इसके लिए हम ले रहे हैं आई फाइव का टेन फोर हंड्रेड एफ, काफ़ी अच्छा है, छः कोर बारह थ्रेड है और अभी तो राइजन काफ़ी एक्सपेंसिव है, एटीन थाउजेंड का मिल रहा है, तो उसके सामने तो ये इंटेल का i5 10400F ये आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव थाउजेंड का मिल जाएगा या थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा सी पी यू है। और जो इसके Motherboard ले हम ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं B460 का। ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है आपका कौन सा फेवरेट है, यहाँ पे ओपन चॉइस है आपकी। मैंने वीडियो भी बना रखा है, B460 का कंपेरिजन है, जहाँ पे B460 steel legend है, यहाँ पे B460 MSI के दो हैं, यहाँ पे गीगाबाइट का भी है। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उसका लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा। और अगर हम बात करें कुछ बाकी B460 की हो गया, ऑरस प्रो हो गया, एसूस टफ हो गया, तो अगर आप चाहें तो वो भी ले सकते हो। ये सब मदरबोर्ड्स आपको टेन थाउजेंड के अराउंड मिल जाएंगे। जो जो हो गया अपना ऑरस प्रो हो गया, आसूस का टफ हो गया, और एजरॉक स्टील लेजेंड हो गया B four sixty M M series, और अगर एम एस आई में बात करें तो प्रो V D H WiFi हो गया। तो ये सब आपको नाइन थाउजेंड टू टेन थाउजेंड का मिल जाएगा। अभी प्राइम ए जी बी पे कुछ दिनों पहले जो अपना बी फोर सिक्सटी है ऑरस प्रो वो मिल रहा था एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड का। तो आपको ऐसे डील्स का इंतज़ार करना है। और बाकी इन सभी जो पार्ट्स है उसका जो लिंक है अमेज़ॉन लिंक वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इनकेस अगर आपको अमेज़ॉन से लेना है। तो बी फोर सिक्सटी ले रहे हैं। अब अगर आप बोलो कि आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी ये सब new P C I gen four पे चलने वाले हैं तो पी सी आई थ्री भी उतना कोई बॉटलनेक बनने नहीं वाला, लेकिन अगर आपको पी एस जो पी सी आई है वो फोर पॉइंट ज़ीरो ही चाहिए तो आपको यहाँ पे जो Motherboard और सी पी यू का कॉम्बो है वो चेंज करना होगा। सेम प्राइस में बजट नहीं हिलेगा, जितना बजट कुछ नहीं हिलने वाला आपका, जितना इस पीसी का ओवरऑल बजट है उतना ही रहेगा। आपको Motherboard को चेंज करना होगा, B five fifty M S I का प्रो V D H WiFi ले लो या B five fifty M steel legend, ये दो ले सकते हो। और जो सी पी यू है वो आपको Ryzen five thirty five hundred X लेना होगा। अब थर्टी फाइव हंड्रेड एक्स से आपको ये डाउन साइड ये मिलेगी कि पी सी आई फोर मिल जाएगा, लेकिन आपको सिर्फ छः कोर छः थ्रेड मिलेंगे, बारह थ्रेड नहीं मिलने वाले। तो यहाँ पे आपको डाउन साइड मिलेगा, लेकिन जो प्लस पॉइंट है वो बन जाएगा पी सी आई जेन 4.0। और बात करें रिसाइजेबल बार की, जो कि वही ए एम डी वाला स्मार्ट एक्सेस मेमोरी था, जो कि ए एम डी के सी पी यू और जी पी यू में ही जो ए एम डी के सी पी यू है वो जी पी यू की फुल मेमोरी एक्सेस कर पाएंगे, वैसे ही एनवीडिया फीचर ला रहा है और आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी वो पहला कार्ड होगा जिसको ये फीचर मिलेगा। तो यानी इंटेल हो या ए एम डी, कोई भी Motherboard हो, यानी थोड़े कुछ अच्छे लेवल के ही होंगे मेरे ख्याल से, एच फोर टेन में शायद काम ना करे तो ये डिपेंड करेगा, लेकिन मोस्टली बी फोर सिक्सटी में तो आप हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्ट करो कि यहाँ पे रिसाइजेबल बार ये सब आपको काम करते हुए मिल जाएगा। तो इंटेल, लेकिन जो सी पी यू है वो तो यहाँ पे दोनों ही चलने वाले हैं, इंटेल और ए एम डी दोनों में ही आपको सपोर्ट मिलेगा रिसाइजेबल बार का। तो अगर आप इंटेल भी लगाते हो तो भी रिसाइजेबल बार फीचर काम करेगा, बस बायोस अपडेट का आपको थोड़ा वेट करना होगा। तो जैसा कि मैंने बताया, अगर आपको पी सी आई फोर पॉइंट ज़ीरो चाहिए ही चाहिए और thirty six hundred Ryzen thirty six hundred का बजट नहीं है तो आपको लेना होगा राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड एक्स। फ़र्क ये है कि वो ये जो थर्टी फाइव हंड्रेड एक्स है ये सिर्फ सिक्स कोर सिक्स थ्रेड है और जो थर्टी सिक्स हंड्रेड है वो छः कोर बारह थ्रेड है। तो लेकिन आपको पी सी आई जेन फोर पॉइंट ज़ीरो मिलेगा और बजट पे यहाँ पे कोई भी छेड़छाड़ नहीं होने वाली। जो राइजन थर्टी फाइव हंड्रेड एक्स है वो भी twelve thousand to thirteen thousand rupees का मिल जाता है मार्केट में। एस एस डी की बात करें तो एस एस डी मैं सजेस्ट करूंगा यहाँ पे साटा एस एस डी, जो कि हो गया किंगस्टन क्यू फाइव हंड्रेड की two forty G B SATA S S D. ये बजट प्राइस में इसका टोटल बिल्ड कॉस्ट है वो मोस्टली सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ है, तो इसमें आपको N V M E hardly होगा। तो आप साटा एस एस डी ले लो Kingston Q five hundred two forty G B की, और एक Seagate Barracuda one T B hard disk या डब्ल्यू डी के ब्लू ले लो one T B hard disk, जो भी आपकी फेवरेट है। मैं प्रीफर करने वाला हूँ सीगेट, लेकिन अगर आपको डब्ल्यू डी पसंद है तो मना तो कोई भी नहीं कर रहा लेने के लिए। और अगर हम बात कर ले पी एस यू की, तो पी जो पी एस यू है वो मैं रिकमेंड करने वाला हूँ 650 वॉट्स का, कूलर मास्टर का V two six fifty watt, जो कि 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इसकी जो प्राइसिंग है पी एस यू की, ये 4.5 के टू 4.7 के है। अमेज़ॉन पे अभी 4.7 के का मिल रहा है। तो जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको अमेज़ॉन से लेना है। आप 650 क्यों, अगर अगर आपको जानना है कि 650 यहाँ पे क्यों, 550 क्यों नहीं, 550 भी चल जाएगा, लेकिन 650 इसलिए क्योंकि आप ले रहे हो 3060। इन केस अगर आपको फ्यूचर में अपग्रेड करना होगा 3060 Ti या 3070, तो आपको 650 वाट का PSU लगेगा ही लगेगा, और मैं भी रिकमेंड करूँगा। तो अगर आपको फ्यूचर जनरेशन का सपोर्ट चाहिए और आप अपग्रेड भी करने वाले हो तो 650 वाट PSU must है। और जो कैबिनेट है वो टोटली आप पे डिपेंड करता है। आप चाहे तो डीपकूल का मैट्रिक्स 55 ले सकते हो, एंटेक का NX 310 ले सकते हो, और एंटेक का कुछ 410 भी करके आया है, न्यू कैबिनेट है, 4.5 के का है, या तो आप कूलर मास्टर का K501L V2 भी ले सकते हो। तो मतलब 3500 में जो कूलर मास्टर का कैबिनेट है वो काफ़ी अच्छा है और एक हाईली प्रीफर्ड कैबिनेट है अगर आपको एक बहुत ही अच्छा बिल्ड चाहिए तो। तो जो कैबिनेट है वो मोस्टली आप पे डिपेंड करेगा, लेकिन जो मेरी चॉइस रहेगी अगर आपको सजेशन चाहिए तो Deepcool Mattrexx 55 जो कि विदाउट फ़ैन वाला आता है 3500 रुपये का अमेज़न पे, वो ले लो। या तो जो कूलर मास्टर का K501L V2 version है वो ले लो, वो भी 3500 का मिल जाएगा ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टोर्स में। और रैम की बात करें तो रैम मैं भूल गया बताना, तो रैम आप लगा लो, इसमें एट जी बी मोस्टली इनफ है अगर आपका बजट कम है, लेकिन प्रीफर तो यही रहेगा सिक्सटीन जी बी के तरफ जाना, लेकिन अगर आपके पास स्टार्टिंग का जो बजट है वो कम है तो एट जी बी मेरे ख्याल से मोर देन इनफ है, क्योंकि एडिटिंग गेमिंग तो हो ही जाएगी भाई, बारह जी बी का ग्राफिक कार्ड है, उसी में से आपका तो आधा वी रैम का काम वहीं पे हो जाएगा, तो मेरे ख्याल से एट जी बी इनफ है। फ्यूचर में आप चाहो तो सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड कर सकते हो। और जो एट जी बी है वो मैं रिकमेंड करूँगा G.Skill Ripjaws का थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ या थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ ले लो, अगर डिपेंड करता है। अगर आप इंटेल ले रहे हो तो थ्री थाउजेंड ले लो, अगर आप ए एम डी ले रहे हो तो थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ प्रीफर करो। सेम है कॉर्सेर वेंजेंस की लेते हो तो सेम सिनेरियो आप अप्लाई कर देना। तो अभी अगर हम फाइनल अभी बिल्ड कॉस्ट करें तो वो यहाँ पे सिक्सटी नाइन थाउजेंड हो जाता है। ऑनलाइन से बनाओगे तो seventy two to seventy three thousand तक जा सकता है, सेवेंटी फोर भी टच कर सकता है अगर आप सब कुछ ऑनलाइन से ही लेना चाहते हो, जैसे अमेज़ॉन हो गया या एम डी कंप्यूटर्स, तो थोड़ा महंगा भी जा सकता है। ऑफलाइन लेते हो तो यहाँ पे थोड़ा सा सस्ता भी हो सकता है। अब ये प्राइस चेंजेस तो सब एरिया में अलग होते हैं, सब स्टेट्स में अलग होते हैं, लेकिन एक रफली आइडिया आपको मिल जाएगा कि यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड के आसपास ही इसका कॉस्ट होने वाला है एक्सक्लूडिंग मॉनिटर। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये बिल्ड अच्छा लगा तो बताना, कि कैसा लगा आपको बिल्ड कमेंट सेक्शन में बताओ, और आपको ये करंटली खुद का कोई पीसी बिल्ड जो आपने रिसेंटली किया तो उसके बारे में बता सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और ये बिल्ड अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस देखनी है तो चैनल TechnicalGuideKV को भी कर लेना सब्सक्राइब। आज के इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत thank you.